मैडम संतुष्ट हैं इस बिजनेस से?
जी सर, हमको बहुत अच्छा हमको तो लग रहा है कि मेहनत करने पर एक नौकरी सबने फेल है।
वाकई 100 दिन में एक लाख रुपया अगर पॉकेट में लेकर आ रहे हैं आप, वो भी गांव में बैठे बैठे, नौकरी में भी नहीं मिलेगा अभी।
हाँ। नहीं मिलेगा ना।
तो देख लीजिए देसी जुगाड़ दो बढ़िया इन्होंने बनाया है। ये बाहर का आवरण हो गया और अंदर जो है वो अप डाउन होता रहता है।
हाँ। हाँ।
और फट से कचरा साफ कीजिए और यहीं से फेंक दीजिए। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं पवन कुमार सिंह और आप देख रहे हैं BiharStory Media का dhanda pani ब्लॉग। और एक बार फिर अपने दोस्तों के लिए लेकर आए हैं एक खास एपिसोड। जी हाँ, इस एपिसोड में आपको मिलेगी SONALI DESI MURGI palan के ऊपर एक अच्छी जानकारी, क्योंकि हम आए हुए हैं अभी बाढ़, बाढ़ प्रखंड में हैं और हमारे साथ हैं एक सोनाली मुर्गी पालक और उनका एक्सपीरियंस जो है आज उन आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो पति पत्नी मिलकर यहाँ पर सोनाली मुर्गी का पालन शुरू किया है आज से चार महीने पहले। तो सबसे पहले हम स्वागत करते हैं जो हमारे साथ जुड़े हैं। सर, आपका क्या परिचय हुआ और क्या नाम हुआ हमारे दोस्तों को बताएं।
मेरा नाम हुआ सर संजीत कुमार वर्मा। सर मेरा बाढ़ सब डिवीज़न हुआ, अटनामा गांव हुआ। अटनामा बाढ़ से सर नौ किलोमीटर दूरी पर मेरा घर हुआ अटनामा। आने से सर ट्रेन से भी आप आ सकते हैं मेरे यहाँ, और रिडंगा पुल पर उतर के भी मेरे घर आ सकते हैं, मेरे फार्म पर विजिट कर सकते हैं और मैंने यहाँ देख सकते हैं सर कि फार्म है कि नहीं है।
और मैडम आपका नाम?
मेरा ममता देवी नाम है।
ममता देवी।
हाँ।
थोड़ा सा सर आगे आ जाइए आप लोग, बस बस बस। तो मिलिए ममता जी से और संजीत जी से। तो संजीत जी ये बताएं कि SONALI MURGI palan आपने कब शुरू किया?
सर हम 20 मार्च को शुरू किया।
20 मार्च से। इसके पहले क्या करते थे?
20 मार्च को। सर मेरे पास गाड़ी है, गाड़ी चलाते थे, छः महीना गाड़ी चलता और छः महीना बाद बढ़ जाता। उसके बाद हम मेरे पास प्याज का गोदाम था सर, इसी में हम सोचे कि छः महीना बढ़ जाने से कोई फ़ायदा नहीं है,
जी, इसलिए उस टाइम का आपने सदुपयोग किया और इस काम में मैम भी साथ देती हैं।
सदुपयोग किया।
जी, हम अपने हाथ से बच्चा डालते हैं। सोनाली जो आता है ना, तो हम अपने हाथ से बच्चा को डालकर गिनती करते हैं, नहीं रहने पर चारा पानी सब करते हैं।
जी, यानी कि पूरा काम में आपका सहयोग है।
हाँ, हेल्प देते हैं।
तो चलिए, बहुत अच्छा है। देख लीजिए दोस्तों, गांव में किसान दंपति कितने अच्छे से, अ, समय का लाभ उठाते हुए, और कहते हैं कि लोग एक बिजनेस करते हैं, कभी वो मंदा पड़ जाता है, तो उस स्थिति में देखिए इन्होंने साइड में बिजनेस शुरू किया। तो बिजनेस का हिसाब किताब लेते हैं। तो सबसे पहले संजीत जी, मुझे मालूम चला यहाँ पर आने के बाद कि आपने एक लॉट निकाल दिया है।
हम्म।
तो आज दर्शक पूरा सिलसिलेवार जानना चाहेंगे आपसे कि आपने जो सोनाली मुर्गी का चूजा डाला होगा वो किस तारीख में डाला और कितना डाला?
सर सोनाली का चूजा हम डाले 20 मार्च को, एक हज़ार सोलह पीस अठारह पीस आया था सर।
अच्छा,
उसमें अठारह पीस मोर्टेलिटी हो गया।
यानी कि 1018 पीस आया और 18 पीस मोरलिटी हो गया, यानी कि एग्जैक्ट 1000।
एक हज़ार।
कहाँ से लिया सर आपने?
हम लिए रंजीत बाबू गया जो है मोहम्मदपुर का रूपसपुर जी है पंचायत का, उन्हीं से हम लिए थे, वहीं से लिए थे।
जी, तो आपने वहीं से लिया। तो एक मिनट सर, खाली मैं बोलना चाहूँगा कि बहुत सारा हिसाब किताब होगा, तो आज वो हिसाब किताब आपसे लेता हूँ।
हाँ जी सर। जी ठीक सर।
तो फिर से मैं आमंत्रित करूँगा सोनू भाई, आइए। और पिछली बार याद होगा सर, वीडियो में आप लोगों ने कमेंट कर करके जो है कि आपने चूजे का दाम नहीं जोड़ा, चूजे का दाम नहीं जोड़ा। एक्चुअली सोनू भाई की एंट्री हुई थी उसके बाद, लेकिन हमने जोड़ा था और इस बार ये गलती मैं नहीं करने वाला। तो सोनू भाई प्लीज़ आ जाएं। तो चूजे का दाम कितना पड़ा था एक का?
बत्तीस रुपया सर।
बत्तीस रुपया। तो सोनू भाई इन्होंने एक हज़ार चूजे मंगवाए थे, अट्ठारह मर गए थे, तो एक हज़ार अट्ठारह मिला था। संजोग से कुछ इसीलिए अधिक दिया भी जाता है कि मोर्टेलिटी अगर हो जाए दो परसेंट।
हम्म दो परसेंट दो परसेंट दिया, दो परसेंट दिया जाता है।
ओके ओके, तो आप लिखिए चूज़ों का दाम टोटल कॉस्ट हो गया बत्तीस हज़ार, है ना?
बत्तीस हज़ार बत्तीस हज़ार हाँ।
तो बत्तीस हज़ार चूज़ों का कॉस्ट लिखिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं संजीत जी। बत्तीस हज़ार चूज़े जब आप ले आए तो चूजे लाने के बाद आपने कितने दिन उसका पालन किया?
सर हम सौ दिन उसको पाले,
सौ दिन पाले, और उस सौ दिन में सारे चूजे निकल गए।
सौ सौ दिन में सारे चूजे निकल गए सर।
तो चूजे तो बड़े हुए दाना पानी खा के, तो अब दानों की खर्चे, जो दाना में जो खर्च हुआ है उस पर आ जाए, तो दाना पर आपका कितना खर्च हुआ टोटल?
हम्म जी सर। सर दाना खाया उसमें सर चौंतीस बोरा और बारह बोरा घट्ठा खाया, मकई का घट्ठा, चावल का घट्ठा मिला हुआ खाया, कुछ हरा चारा भी खाया सर। जैसे हरा चारा में हुआ लाल का साग हो गया सर, सोहजन का पत्ता हो गया, ये सब भी खिलाए उसको।
तो हरा चारा वगैरह तो चलिए गांव में मुफ्त आपका उपलब्ध था।
जी सर।
तो बात कर लें जो चौंतीस बोरा आपने दाने की बात की, वो एक बोरा जो दाना है वो कितने में आता है?
एक बोरा सर दो हज़ार का उस समय उस समय खरीदा हुआ था।
दो हजार में उस समय खरीदा हुआ।
हाँ।
तो चौंतीस बोरा सर लिख लिया जाए, अड़सठ हजार रुपया होता है। हाँ, चौंतीस बोरा दाना का। और दाने के अलावा जो गट्टा और बाकी जो गेहूं वगैरह खिलाया उस वो कितना बोरा था?
आठ सौ रुपये बोरा खर्च गिरता है सर, वो बारह बोरा खिलाया, वो खिलाया।
बारह बोरा वो खिलाया, तो बारह बोरा आठ सौ के हिसाब से सर नौ हजार छः सौ लिखा जाए। ये टोटल दाना का खर्च, बाकी हरा चारा में तो पैसा आपका लगा नहीं। इतना ही था मैडम, आपको भी पता है दाना वगैरह तो आप ही देती थी ना? सही बोल रहे हैं ना?
हाँ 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 बने देते हैं।
सही बोल रहे हैं ना ये जानकारी?
हाँ सही बोल रहे हैं।
सही बोल रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं संजीत जी। तो थोड़ा मैडम से भी क्वेश्चन कर लें क्या? तो मैडम से भी कुछ सवाल पूछ लेते हैं। तो मैडम आप भी इनका सहयोग करती रही हैं, तो जो वैक्सीनेशन होता है मुर्गियों को देनी पड़ती है, दवा देनी पड़ती है, उस पर टोटल सौ दिन में क्या खर्च आया?
उसमें दवाई में खर्चा पैंतीस सौ रुपया आया।
पैंतीस सौ रुपया।
जी।
तो ये जो वैक्सीनेशन है उसके लिए क्या करते हैं, जरा सा हमारे दर्शकों को बताएं।
सर उसके लिए सातवां दिन वैक्सीन होता है, चौदहवां दिन वैक्सीन होता है, इक्कीसवां दिन होता है और पैंतीसवां दिन होता है वैक्सीन सर।
तो चूजे को कैसे देते हैं?
जिसे फर्स्ट वाला तो आज आप वीडियो पर देखे शूट किए, उस समय तो पानी में डाल के आधा लीटर सैकड़े आधा लीटर पानी में वैक्सीन डलाता है।
जी मैं आया था तो वो मैंने कैप्चर किया है।
हाँ,
कौन सा दवाई है, कैसे देते हैं, थोड़ा सा विस्तार से बता दें।
वो एफ वन बोलता है उसका सर, एफ वन।
जी।
हाँ, इसके बाद चौदहवां दिन पड़ेगा गैम्बोरो का, फिर लसोटा का पड़ेगा। ऐसी मैंने पाँच गो वैक्सीन में आपका मुर्गी बिल्कुल ठीक रहेगा।
बर्फ का भी इस्तेमाल कर रहे थे देख।
बर्फ़ सर उसमें थर्मस में आने के बाद बर्फ़ रहता है बढ़िया, दवा उसमें कोई दिक्कत नहीं होता है, इसीलिए उसमें बर्फ़ डाला जाता है।
हम्म बर्फ डाल करके।
हाँ
और ये कब तक प्रक्रिया चलती है?
सर, पैंतीस दिन तक इसके पैंतीस दिन तक मुफ्त हो जाता है।
पैंतीस दिन तक। इसके बाद फिर मुक्त हो जाता है चीज।
हाँ।
चलिए, तो पैंतीस सौ रुपया खर्च लिखिए वैक्सीनेशन का। वैक्सीनेशन के बाद आते हैं सर छोटी मोटी खर्चे हैं, जैसे कि कभी छिड़काव वगैरह भी चूना वगैरह का किया होगा और बिजली तो आती ही होगी, तो ये सब मिला के जो छिटपुट जो खर्चे हैं वो कितना?
हम्म हम्म बिजली आती है, कुन्नी आती है, लगभग दो हज़ार है सर, दो हज़ार।
दो हजार। तो दो हजार ये आप छिड़काव और बिजली का खर्चा लिख लीजिए। तो यहाँ बिजली वगैरह वो कृषि वाली ही लेते हैं, वो सस्ती पड़ती है।
हाँ, कृषि वाले हैं। हाँ
अच्छा, तो चलिए सर, इसके अलावा भी कुछ याद है कि कभी खर्च हुआ हो?
सर, सर दस बीस पचास रुपया कभी ऐसा खर्च होता है। मैंने कहा कि मतलब आई दी मेजर नहीं दी, मुर्गी है तो देखिए उसका कि थोड़ा सा पानी नहीं पैखाना उखाना कर रहा है, तब फ्लाइजिन उसको टैबलेट दे दिए अपने की तरफ से, तो बाईस रुपये अठारह रुपये पत्ता पर हमारे इधर खर्च वो सब रहता है, कोई परेशानी झेलने पर है।
कोई मेजर नहीं है, मतलब वो बहुत माइनर खर्च। इसके अलावा कोई परेशानी नहीं झेलनी पड़ी। तो सोनू भाई तब तक आप टोटल करें, ठीक है ना? और मैं इनसे पूछता हूँ सेल्स के बारे में, थोड़ा जोड़िएगा, आप जोड़ लें उसको अच्छे से थोड़ा। और चलिए अब बात करते हैं कमाई की, कि एक मुर्गी पालक यही सोच करके पालन करता है कि अच्छी कमाई हो।
हम्म हम्म
तो सौ दिन में जो आपने मुर्गियां बेची, एक बार में बेची या धीरे धीरे करके बेची?
नहीं सर, पचास गो, सौ गो, दो सौ, डेढ़ सौ ऐसे करके निकला सर।
अच्छा, ऐसे धीरे धीरे करके।
हाँ, मार्केट में मैंने मार्केट शुरू बार है तो मार्केट तो पकड़ना है ना सर।
तो कब से आप लोगों ने बेचना शुरू कर दिया?
पचहत्तर दिन से शुरू कर दिए थे सर,
तो उस समय जो वेट गेन आई होगी कितनी आई होगी?
लगभग साढ़े आठ सौ ग्राम का एवरेज।
साढ़े आठ सौ ग्राम पकड़ लिया था।
हाँ, साढ़े आठ सौ ग्राम पकड़ लिया था
और सौवें दिन जो वेट गेन आया था मैक्सिमम, वो कितना पकड़ा था?
सर। उसमें साढ़े तीन सौ ग्राम का भी मुर्गा, एक किलो साढ़े तीन सौ ग्राम का, कोई एक किलो चार सौ ग्राम का भी मुर्गा था।
अच्छा मैडम, ये बताएं कि मुर्गा मुर्गी कितने थे रेशियो?
फिफ्टी फिफ्टी था।
आधा आधा।
हाँ।
तो मुर्गियों का वजन और मुर्गों के वजन में क्या फर्क रहा?
दोनों मुर्गा ज़्यादा रहता है वज़न और मुर्गी में कुछ कम वज़न रहता है।
उससे कम रहता है। तो अमूमन कितने ग्राम कम होता है मुर्गियों का वजन जो 100 दिन में आपने पाया होगा डिफरेंस?
हाँ, उसमें कम रहता है।
100 ग्राम वो रहता है।
दो सौ ग्राम के आसपास। हाँ।
तो चलिए सौवा दिन मतलब आपका फार्म पूरा खाली हो गया, क्योंकि मैं ऊपर गया था दोस्तों, यही सीढ़ी का रास्ता है और ऊपर में फार्म है और पूरा अभी खाली है, एक भी मुर्गी नहीं है।
हाँ सौ।
तो यानी कि बीस तीस जून को, तीस जून को आपने सारा क्लियर कर लिया, साफ सफाई करके बंद कर दिया और इसके बाद फिर नए चूजे भी डाले हैं।
हम्म। कल बंद कर दिया।
तो चलिए उस पर भी बात होंगे। तो दोस्तों SONALI MURGI palan 100 दिन तक चला, वेट गेन जो है 1.3 केजी से लेकर के 850 ग्राम तक रहा। तो अब मैडम से पूछते हैं कि मैडम सारी मुर्गियां बिकने तक, जो 1000 मुर्गी थी और मुर्गे थे बिकने तक, आपने तो हिसाब रखा होगा, टोटल कमाई कितनी हुई?
टोटल कमाई हुआ दो लाख बीस हज़ार।
2,20,000 जो पूरा बेच करके पैसा आया।
जी। हाँ हाँ टोटल हम हिसाब करते गए थे।
अच्छा वाह, हो गया हिसाब।
जी सर।
कितना आया?
एक लाख चार हज़ार नौ सौ इनका बचत है।
यानी कि 2,20,000 में टोटल खर्चा कितना आया था?
एक लाख पंद्रह हज़ार सौ रुपया।
टोटल खर्च, और उसमें से 2,20,000 में से वो घटा दिया,
एक लाख चार हज़ार नौ सौ।
1,04,900। 100 दिन में आप लोगों ने कमाया। दोस्तों इट शुड बी नोटेड कि 1000 SONALI MURGI का पालन शुरू किया था 20 मार्च से, 30 जून को इन्होंने आखिरी लॉट निकाला है और जो मुनाफा हुआ है एक लाख
एक लाख चार हज़ार नौ सौ।
एक लाख चार हजार नौ सौ। तो आप भी कहीं डायरी पे लिख रहे होंगे और सोनू भाई से भी मैंने लिखवाया हुआ है। तो ये था हिसाब किताब। तो बहुत बहुत बधाई। और इस मुनाफे के ही बदौलत आपने फिर 1000 डाल दिया।
जी सर।
तो 1000 ही क्यों डाला इस बार सर, ज़्यादा क्यों नहीं डाला?
सर नीचे ब्रूडिंग के लिए सर नीचे रूम बना रहा कर रहे हैं, फिर एक बीस दिन के बाद फिर डालेंगे एक हज़ार सर, ये रहते हुए फिर डालेंगे।
अच्छा, आप नीचे स्पेस क्रिएट कर रहे हैं क्योंकि बहुत अच्छी कमाई है।
हम्म।
और हमारे दर्शकों को क्या बोलना चाहेगा इस कम, इस पालन के ऊपर?
सर इसमें अच्छा कमाई है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, मेहनत करने पड़ेगा सर, ऐसा बात नहीं कि मेहनत नहीं कीजिएगा पैसा हो जाएगा।
मैडम संतुष्ट हैं इस बिजनेस से?
जी सर, हमको बहुत अच्छा, हमको तो लग रहा है कि मेहनत करने पर एक नौकरी सामने फेल है।
वाकई 100 दिन में 1 लाख रुपया अगर पॉकेट में लेकर आ रहे हैं आप, वो भी गांव में बैठे बैठे, नौकरी में भी नहीं मिलेगा अभी।
हाँ। नहीं मिलेगा नौकरी में।
तो आपकी हाईएस्ट एजुकेशन कहाँ तक है?
मैं पढ़ा लिखा हूँ आठवां तक, आठवां को परीक्षा दिए हैं।
देख लीजिए दोस्तों, मैडम 8th पास हैं और आज एक उद्यमिता से, मुर्गी पालन से ये लोग मिलके 1 लाख रुपया 3 महीने में लगभग कमा रहे हैं, है ना। अमूमन 100 दिन की कमाई है, तो कितना अच्छा बिजनेस है। तो थोड़ा चलते हैं ऊपर भी सर, देखते हैं जो आपका जो नया, अ, 1000 डाले हैं उसको थोड़ा हम लोग विजिट करते हैं। तो नीचे में भी वो अपना विस्तार करेंगे, फिलहाल अभी विस्तार नहीं किए हैं। और दोस्तों ये देखिए, यही वो था जहाँ पर इन्होंने अपनी इसके पहले 1000 SONALI MURGI का यहाँ पे पालन करके वो सारा बेच चुके हैं। और यहाँ पर आएंगे तो फिर इनको ज़बरदस्त फ़ायदा होने के बाद फिर यहाँ पर 1000 सोनाली के जो चूज़े हैं इन्होंने यहाँ पे डाला है। कितने बाई कितने के कमरे में ये डाला है चूज़े?
बारह बाई बारह सर।
बारह बाई बारह में।
जी सर।
और कितने दिनों के बाद आप उसमें शिफ्ट करेंगे?
आठ दिन के बाद।
आठ दिन के बाद।
हम्म।
आठ दिन के बाद शिफ्ट कर देंगे उसमें।
जी सर।
तो एक तरह से यहाँ पे ब्रूडिंग, हाँ ब्रूडिंग रूम हुआ है।
ब्रूडिंग रूम है। ब्रूडिंग रूम है।
और यही चीज़ नीचे भी डेवलप करना चाहते हैं आप।
नीचे भी ब्रूडिंग रूम बनेगा सर।
चलिए बीस बाई चालीस का।
बीस बाई चालीस का बनेगा। हम्म।
तो इसकी भी डायमेंशन थोड़ी देख लेते हैं। सर इधर आएंगे। देखिए दोस्तों, ये वाला जो डायमेंशन है इसके बारे में भी हमारे दर्शकों को बता दीजिए, ये कितनी लंबाई चौड़ाई है?
ए सर ये बीस बाई पचास है सर।
बीस बाई पचास,
एक हज़ार स्क्वायर फीट है सर। इस एक हज़ार स्क्वायर फीट इसमें एक हज़ार बच्चा डाला सकता है।
एक हज़ार स्क्वायर फीट में, यानी कि अमूमन एक स्क्वायर फीट पर एक बच्चे का आपने हिसाब किताब बैठाया है।
हिसाब किताब है।
तो काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, इसी में पहला लॉट सर ने डाला था और यहाँ से अच्छी कमाई हुई है। और आइए थोड़ा विजिट करते हैं सर आगे। और ये जो खिड़कियाँ वगैरह है सर, ये एक दो तीन चार, ये हवा और हवा के पर्पज़ से डाला है।
पर हवा के पर्पस पर डालें सर।
तो काफ़ी अच्छा फार्म है इनका। और इस फार्म में कुछ नई नई चीज़ें भी मैं देख रहा हूँ। और ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये रस्सी लगा के आपने क्या किया है सर?
सर देखिए इसमें रस्सी लगा के इसीलिए किए हैं कि बरसात का पानी बाहर नहीं आएगा अंदर।
अच्छा, रस्सी में क्या लगाया है?
ठंडा रस्सी में लगाए हैं सर, ये अगर शटर की तरह लगाए हैं इसलिए
अच्छा, ये खिड़की लगाया है।
खिड़की लगाए हैं पल्ला कि, कि मैंने ठंडा किससे भी नहीं आ सकता है, पानी भी नहीं आ सकता है, जाड़ा भी नहीं लगेगा, तीनों मौसम में काम करेगा ये।
अच्छा, वाह वाह, यानी कि अंदर ही से आप गिरा दीजिए, गिरा के दिखाइए।
गिरा दीजिएगा इसको, देखिए सर गिरा रहे हैं।
तो दोस्तों ये देख रहे होंगे, वाह कितना बढ़िया है ये एक आपको देसी जुगाड़।
जब इच्छा जब इच्छा है तो खोल दीजिए, जब इच्छा है तो इसको लगा दीजिए।
और वो क्या शीशा है कि कचकड़ा है?
वह है सर फाइबर है, फाइबर है, हाँ फूटेगा भी नहीं।
फाइबर है, फाइबर है, फूटेगा भी नहीं, यानी कि फट से आंधी आया तो एकदम डाल दीजिए।
डाल सब व्यवस्था है।
सब में ये व्यवस्था आपने रखा है, ये तो बड़ा अच्छा व्यवस्था है। आगे आते हैं और यहाँ पर एक मुझे एग्जॉस्ट फैन भी दिख रहा है। एग्जॉस्ट फैन जो है एक लगाया है आपने, है ना सर?
इसमें है क्या कि जैसे ठंडा के मौसम में हम पर्दा गिरा दिए, टोटल गिरा दिए खिड़की, तो हमको लाइन रहेगा तो नहीं इससे गैस निकलते रहेगा सर, इसमें व्यवस्था रहेगा।
जी
और खिड़की में थोड़ा टोटल गिरा दीजिएगा पर्दा तो इसमें तो गैस फ्लो करेगा, तो गैस फ्लो के चलते वो लगा हुआ है पंखा,
जी, ये बहुत अच्छा किया कि उससे काफ़ी गैस निकलते रहे।
गैस निकलते रहेगा। यदि बरसात का मौसम है सर,
और यहाँ पर देख रहा हूँ सर कि बाहर से भी आपने जाली मरवाया है।
देखिए सर इसमें बाहर से इसलिए जाली मारे हैं कि यहाँ पर कि बाहर जैसे फार्म साफ हुआ तो कुन्नी है तो कुछ नीचे डालने के लिए है।
हम्म हम्म
देखिए
अरे वाह
शटर हटा के कुंजी भी यहीं पर।
तो शटर हटा के डाल दीजिए सकते हैं इसमें,
वाह, यानी कि कचरा साफ करें यहीं फेंक दें।
कचरा साफ कर गड्ढा में डाल सकते दो साइड।
दोस्तों देख लीजिए देसी जुगाड़ कितना बढ़िया इन्होंने बनाया है। <laughs> ये बाहर का आवरण हो गया और अंदर जो है वो अप डाउन होता रहता है, और फट से कचरा साफ कीजिए और यहीं से फेंक दीजिए।
हाँ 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 फेंक दीजिए।
तो अगर कोई शेड आप बनाते हैं तो इस तरह का डिजाइन आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी सर।
और ये देख लीजिए यहाँ पे बल्ब वगैरह सर कितने वाट की इस्तेमाल करते हैं?
सर देखिए गर्मी का मौसम है तो इसलिए एलईडी जलाते हैं।
जी 9 वाट का है,
हाँ और बाद नौ वाट का है, और ठंडा का मौसम जैसे आएगा सर तो इसमें छः को पाँच को लगाएंगे दो सौ वाट वाला, मेंटेन करने टेम्परेचर।
मेंटेन करने के लिए टेम्परेचर। और यही जाली का इस्तेमाल किया है सर।
यही जाली सर इसमें है कि न खरगोश जाएगा, न चूहा जाएगा, न सांप जाएगा।
ये जाली का क्या खर्च पड़ता है?
ये लगभग सर खर्च इसका है पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट है।
पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट।
हाँ
ओके, तो दोस्तों देख सकते हैं 8 दिन के बाद वो चूजे फिर इसी में आ जाएंगे और यहीं से बड़े होंगे।
हाँ देखिए सर इधर भी देखिए कि टेम्परेचर के लिए, टेम्परेचर के लिए हम डंडा में बांध के रखे हुए तीन गो हेलोजन बल्ब है,
हम्म जी, अरे वाह, ये कितना बहुत पावरफुल होगा, 1000 वाट का, पाँच पाँच सौ वाट का।
पाँच पचपन सौ वाट का है, बारह बाई बारह का रूम में यदि तीन को लगा देने के बाद बच्चा को पैंतीस से चालीस डिग्री तक टेम्परेचर रहेगा, बच्चा खाना खान रहेगा।
एक फट्टी में आपने 3 डाल दिया है ना
उसमें कोई नहीं कि डिबरी भी जला के बच्चा ब्रूडिंग मत कीजिए, टेम्परेचर को व्यवस्था रखिए।
जी। टेम्परेचर की व्यवस्था रखी है जी। ये काफ़ी छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि ध्यान में रखनी होती है।
हाँ हाँ।
तो सर बहुत अच्छा। तो सर अभी जो आप चूज़े 1000 फिर से डाले हैं उसमें कोई परेशानी आई? कहाँ से लिए वो?
परेशानी सर नहीं, रंजीत सिंह यूपी के जो डॉक्टर साहब है ना, उन्हीं डाले और दस सौ पचास का हम बुकिंग किए थे, अट्ठाईस रुपये रेट का बच्चा।
वो फिर रंजीत जी के यहाँ से लिए? हम्म हम्म अट्ठाईस रुपये रेट का,
हाँ, और बुकिंग मेरे पास है, फोटो अथी बिल मेरे पास है। और उसके बाद नौ तारीख को, अगले नौ तारीख को हम बुकिंग किए, पंद्रह हज़ार रुपये दे के एडवांस बुकिंग किए। उसके बाद हमरे कहते कहते बीस तारीख से कहते कहते छः तारीख पाँच तारीख तक के सर मैंने दो तारीख के तीन तारीख को बच्चा दिए वो टहलाते टहलाते। उसके बाद हुआ बहुत हद से ज़्यादा परेशानी हुआ कि आने वाला दिन में 2022 में अपना हैचरी मशीन बैठाएंगे।
यानी कि इस बार चूजे लेने में आपको परेशानी हुई, इतनी परेशानी हो गई।
इतनी परेशानी होगी जब जब बारह लाख रुपए का हम गाड़ी रख सकते हैं सर, तो दस लाख को मशीन में नहीं बैठा सकते हैं।
और इसीलिए मैं सर, सर सजेस्ट करता हूं किसानों को कि इस चक्कर में ना पड़े। अगर आप सीरियस बिजनेसमैन हैं तो एक अपनी छोटी हैचरी भी डालें। तो क्या परेशानी हुई जरा हमारे दर्शकों को विस्तार से बताएं।
परेशानी हुई सर कि हम हैचरी डालेंगे 2022 में, और जौन किसान को लेना का इच्छा है तो मेरे हैचरी पर आके बच्चा ले सकता है। कभी नहीं सोचा उसके बाद हर मार्केट से हो।
और डैमेज वगैरह कितना मिला इस बार?
इस बार डैमेज सर दस सौ पचास में दस सौ इकहत्तर बच्चा हमको बोनस लेके होना चाहिए, और हमारे घर फार्म पर आया नौ सौ इक्यानवे, इतना सारा, और पैसा लिया ही, पैसा लिया नहीं।
जी, इतना सारा, फिर वो वापस नहीं किए कुछ?
और दानापुर से सर हमको लाने पर आया अपना गाड़ी करके अढ़ाई हज़ार रुपये भाड़ा लगा, एक बच्चा पर अढ़ाई रुपये खर्च गिरा।
तो दोस्तों इस तरह की भी परेशानी आपके साथ भी आ सकती है। देखिए ये लाइव बोल रहे हैं इस बात को, और इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जब मुर्गी पालन कर रहे हैं तो सर ने जैसे आज बोला कि परेशान होकर मैं अपना एक छोटा सा हैचरी करूंगा।
बीस हज़ार का हैचरी करेंगे सर, बीस हज़ार का।
वाह, चलिए,
जब बारह लाख का गाड़ी रख सकते हैं पिकअप, तो मेरे पिकअप डिलीवरी के लिए मेरे पास पिकअप है, तो मशीन में कोई ज़्यादा नहीं लगेगा, पाँच लाख से छः लाख रुपया मशीन हो जाएगा। और इसमें मुर्गी आने वाला बड़े इसमें आने वाला मुर्गी अंडा वाला डालेंगे और अपना हैचरी डालेंगे।
और बड़े पैमाने पर शुरू करेंगे। तो पहली बार में तो इनको दिक्कत नहीं हुई, लेकिन दूसरी बार में आपको बहुत दिक्कत हुई, नहीं?
हाँ, बहुत ज़बरदस्त। मेरे गार्जियन लोग कह रहे हैं कि सुबह आएगा बच्चा, शाम को बच्चा आएगा, कल बच्चा आएगा। लोग कहता है कि झूठे घर में बोल रहा है, क्या करें, हैचरी वाला बोल रहा है कि शाम को बच्चा देंगे, सुबह बच्चा देंगे, और बच्चा दे नहीं रहा है। और घर के गार्जियन तो लोग बोलेंगे कि तुम रोज सुबह शाम कर रहा है, और क्या करें। बीस तारीख से लेकर तीन तारीख का हमको बच्चा दिया, रात में एक बजे रात में दिया बच्चा, इस टाइम है बच्चा देने का।
जी, काफ़ी इनका विक्षोभ दिख रहा है मुझे, काफ़ी परेशान इस बात को लेकर के काफ़ी आपको दुख भी पहुंचा है। लेकिन चलिए सर, अच्छा है कि इस हैचरी वाले झंझट से आप मुक्ति हो जाएं, अपना खुद का करें, चूज़ा कहीं से लाना ना पड़े।
हम्म हम्म हाँ, और किसान को हम देंगे सर, किसान को हम देंगे।
नेक्स्ट टाइम जो है बिल्कुल,
2022 लास्ट होते होते हम देंगे बच्चा, अपने हैचरी से बच्चा देंगे। और बीस हज़ार की कैपेसिटी बनाएंगे सर।
चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट टाइम आऊँगा तो बिल्कुल विजिट करूँगा। तो आपसे,
सौ दिन के बाद, इसके बाद सर सौ दिन से पहले इसके पचपन दिन जिस दिन पूरेगा, पचपन दिन में फिर एक हज़ार बच्चा डालेंगे नीचे ब्रूडिंग रूम बना के
लेकिन उसकी जब थोड़े बड़े हो जाएं तो आप मुझे कॉल कीजिएगा, उस वक़्त फिर बातें होंगी आपसे।
सर। इसलिए कि तीन महीना के बाद रुक जाता है बैलेंस, तब पचास पचपन दिन में बैलेंस चलते रहेगा सर।
जी जी जी,
मैंने एक तैयार हुआ तो एक पीछे से लगा हुआ है कि किसान को ही होना चाहिए, पाँच ही सौ किलो डालो, मगर पीछे से लगा हुआ रहा, स्थिर बैठो मत।
लगा हुआ है, बिल्कुल यही होना भी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो दोस्तों आपने देखा, कुछ यहाँ से आपको ज़रूर नई जानकारी मिली होगी, बहुत सारी जानकारी देने की इन्होंने कोशिश की और जो परेशानियाँ हुई हैं इनको उन्होंने बयान किया है। तो और कोई जानकारी लेनी हो तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और इनसे भी पूछ सकते हैं। इनका फ़ोन नंबर डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और इनका फ़ोन नंबर मैं स्क्रीन पे भी दे दूंगा। सर अगर कोई जानकारी लेना चाहे तो आप उसे सलाह दे सकते हैं।
हाँ दे सकते हैं सर, कभी भी चौबीस घंटा मेरे पास मोबाइल खुला हुआ रहा।
बिल्कुल। तो सर मिलते हैं फिर नई जगह पे नई जानकारी के साथ नई एपिसोड में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।